नमस्कार साथियों, Railway Ki Pathshala में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो न्यू pension scheme के बारे में है और आपको पता है कि एक एक दो हज़ार चार के बाद nps चालू है और nps के अंतर्गत करोड़ों एम्प्लॉय हैं, तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक छोटी सी यहाँ पर, अ, टिप्स है मैं आपको दूंगा चेंज करने का, जिससे दोस्तों आप लाखों रुपए का बेनिफिट ले सकते हैं nps के अंदर। और nps के अंदर काफ़ी समय से आपकी डिमांड आ रही थी कि सर pension fund manager और पेंशन जो स्कीम हमने जो लगा रखी है, जैसे एल सी फिफ्टी है, एल सी ट्वेंटी फाइव है, या फिर एक्टिव चॉइस है या ऑटो चॉइस है, इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं। देखिए आज की इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूं। देखिए एक होता क्या है कि जो ये आप, अ, pension fund manager है वो दोस्तों आप साल में एक बार चेंज कर सकते हैं और जो ये स्कीम होती है वो दोस्तों आप साल में दो बार चेंज कर सकते हैं। इसलिए मैं ऑलरेडी ये कर चुका था, इसलिए इकतीस मार्च तक मैं चेंज नहीं कर सकता था, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा था। अब चूंकि एक अप्रैल से नया वित्त वर्ष स्टार्ट हो चुका है तो दोबारा से मौ-, मेरे को ये मौका मिल चुका है कि मैं, अ, जो pension fund manager है उसको चेंज कर सकता हूं एक बार और आपकी जो स्कीम है उसको दो बार चेंज कर सकता हूं। अब यहाँ पर ये स्कीम क्या होती है, pension fund manager क्या होते हैं, इनके बारे में भी यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं, सब कुछ हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो देखिए आपका जो nps होता है यानी कि न्यू pension scheme, उसमें दोस्तों करंटली टेन परसेंट आपका जो पैसा है वो डिडक्ट होता है आपकी बेसिक सैलरी का, आ, बेसिक और डीए का, ठीक है। बेसिक और डीए का टेन परसेंट जो पैसा है वो आपका डिडक्ट होता है। और उसमें इसके अलावा दोस्तों टे-, जो फोर्टीन परसेंट है यानी करंटली चौदह परसेंट आपका, आ, गवर्नमेंट इसके अंदर कंट्रीब्यूट करती है और टोटल आपका पैसा nps के अंदर इन्वेस्ट होता है। यानी कि अगर मैं मोटा-मोटी बात करूं, अगर आप ग्रुप डी यानी कि लेवल वन में हो, आपका बेसिक जो है अठारह हज़ार रुपये है, आपका जो डीए है वो दोस्तों हो जाएगा नौ हज़ार, तो आपका सत्ताईस हज़ार रुपये बेसिक सैलरी जो बन रही है उसका टेन परसेंट यानी कि सत्ताईस सौ गवर्नमेंट आपका मिला, गो, अ, सत्ताईस सौ आपका खुद का यहाँ पर कंट्रीब्यूशन हो जाएगा। और इसका वन पॉइंट फोर परसेंट आप देखेंगे यानी कि सत्ताईस सौ, और इसका आप देखेंगे तो पॉइंट फोर परसेंट देखेंगे तो बा-, यानी कि आपका ग्यारह सौ लगभग और हो जाएगा, यानी कि लगभग अड़तीस सौ उनतालीस सौ रुपये गवर्नमेंट यहाँ पर कंट्रीब्यूशन आपका करती है, यानी कि लगभग छः हज़ार पाँच सौ। देखिए एक्चुअल कैलकुलेशन नहीं है, मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ, लगभग छः हज़ार पाँच सौ रुपये आपका पर महीने nps के अंदर जो है इन्वेस्ट यहाँ पर हो रहे हैं। आपका जो ये पैसा है वो जब nps के अंदर निवेश किया जाता है तो आपका जो पैसा है उसको एक फंड मैनेजर मैनेज करता है। फंड मैनेजर कौन होता है? फंड मैनेजर एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसको नॉलेज होती है आपके फंड को कहाँ पर मैनेज करे और उसके बदले वो कुछ फीस चार्ज करता है। देखिए फंड मैनेजर जो होता है वो करोड़ों रुपए का मैनेजमेंट करता है और उसका काम ये होता है कि आपको अच्छे से अच्छा रिटर्न जनरेट करके दे, यानी कि जो पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें अधिक से अधिक वो रिटर्न आपको यहाँ पर दे। तो अभी आप देखेंगे तो ये टोटल, अ, pension fund manager है nps के अंदर, आप देखेंगे तो ये रहे, देखिए इधर आप देख सकते हैं लिस्ट एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। और दोस्तों ये बदलते रहते हैं, फिलहाल ये ग्यारह है, कभी आठ हुआ करते थे, फिर दस हो गए, ग्यारह हो गए। अब आपको क्या करना है दोस्तों, जो pension fund manager सबसे ज़्यादा रिटर्न आपको दे रहा है दोस्तों, आपको वही फंड fund manager के पास आपका पैसा रखना है। अब देखिए, pension fund manager होता है, उसमें जो आपका पैसा इन्वेस्ट होता है ना, उसके पास बहुत सारी स्कीम होती हैं। दोस्तों एक जो स्कीम होती है उसको हम ई बोलते हैं। ई का मतलब होता है इक्विटी। इक्विटी का मतलब होता है शेयर खरीदना किसी भी कंपनी के। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, शेयर शेयर मार्केट का नाम सुनते घबराने लगते हैं। देखिए दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शेयर मार्केट में बहुत सारे तरीके होते हैं इन्वेस्टमेंट के। ट्रेडिंग होता है, इसके अलावा फ्यूचर ऑप्शंस होता है, इक्विटी होता है। तो आपका पैसा इक्विटी के अंदर जाता है जो कि बहुत ही सिक्योर है एक तरीके से, और लॉन्ग टर्म में दोस्तों आपको अच्छे रिटर्न यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो एक स्कीम होती है सी, आप देखेंगे तो सी स्कीम यहाँ पर होती है एक, और इसके अलावा आप देखेंगे तो एक जी होती है यहाँ पर। अब देखिए इनका मतलब क्या होता है, जी स्कीम क्या होती है, सी स्कीम क्या होती है। तो देखिए सी स्कीम क्या का मतलब होता है, कोई भी प्राइवेट कंपनी है, कॉर्पोरेट आपका कॉर्पोरेट सेक्टर है जिसको पैसे की नीड है, तो आप वो जो उसका जो मालिक है जिसको पैसे की जरूरत पड़ेगी कॉर्पोरेट सेक्टर कॉर्पोरेट सेक्टर वाले को, वो आएगा आपके फंड मैनेजर के पास कि हमको इतना पैसा चाहिए। तो आपका जो फंड मैनेजर क्या करता है, एक तरह से उसे गारंटी लेता है रिटर्न की कि भाई इतना परसेंट मैं आपको रिटर्न दूंगा, यानी कि आपके पैसे को एक तरह से ब्याज पे दे देता है। लेकिन वो ब्याज पे ऐसे नहीं होता है, वो एक तरह से लीगल होता है, मतलब कि ऐसा नहीं वो पैसे लेके भग जाएगा। और ये दोस्तों लगभग आठ आठ नौ परसेंट के आसपास इसमें रहता है। इसके अलावा हम बात करें, एक होता है जी स्कीम यानी कि गवर्नमेंट स्कीम, यानी कि सरकार को अगर पैसा चाहिए होता है किसी भी स्कीम के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए, तो वो भी दोस्तों आपका जो फंड मैनेजर है उसके पास आती है गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट क्या करती है, खुद के यहाँ पर खुद की एक प्रकार से गारंटी देती है, बॉन्ड जिनको बोलते हैं, तो वो उनको रिप्रेजेंट करते हैं जी से। और सरकार क्या करती है, नौ से दस परसेंट का रिटर्न बदले में देती है pension fund manager को आपका जो पैसा दिया जाता है उसके बदले। इसके अलावा जो ई होती है, ई होती है इक्विटी। इक्विटी में क्या होता है दोस्तों, आपका जो पैसा है डायरेक्टली शेयर मार्केट में इन्वेस्ट होता है और सबसे ज्यादा रिटर्न दोस्तों इक्विटी के अंदर देखने को मिलते हैं। नॉर्मली दोस्तों आपको 15 से 20 परसेंट का एनुअली रिटर्न मिल जाता है, इसलिए दोस्तों इक्विटी के अंदर बोला जाता है कि सबसे ज्यादा पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं इन जो स्कीम्स हैं इनके ऊपर कि इन्होंने कितना रिटर्न दिया है। तो यहाँ पर देखिए जो इक्विटी वाली स्कीम है उनका हम देखें तो इक्विटी के अंदर आपके पास ये जो फंड मैनेजर है, ग्यारह अलग अलग फंड मैनेजर, उनका रिटर्न यहाँ पर दिखा रहा है पिछले एक साल का, पिछले तीन साल का, पिछले पाँच साल का और पिछले सात साल का। तो हम क्या करते हैं, पिछले पाँच साल का देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो फंड मैनेजर नए नए आए हैं तो उनका डेटा मिलेगा नहीं। तो पिछले पाँच साल में अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो रिटर्न दोस्तों दिया है वो दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर सोलह पॉइंट सैंतालीस, यहाँ पर देखेंगे सोलह पॉइंट सैंतालीस और यहाँ पर सोलह पॉइंट बत्तीस, यानी कि ये तीन pension fund manager बहुत अच्छे हैं और ये के चार जिन दोस्तों सोलह परसेंट से ऊपर का रिटर्न दिया है। यहाँ पर देखेंगे ये एक, ये दो ये तीन और ये चार, ठीक है, जिसमें है H D F C pension fund manager, I C I C Prudential, इसके अलावा आपका ये कोट, कोटक और आपका डी एस पी। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है आपको, इनमें से एक ऐसा फंड मैनेजर का चयन करना है जो बहुत ही अच्छा परफॉर्म यहाँ पर कर रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इनमें से आप कोई सा भी चूज कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे सर क्या फर्क पड़ जाएगा एक परसेंट से दो परसेंट से, मैं आपको दिखाऊंगा अभी एक परसेंट अगर आपका रिटर्न कम आता है तो उससे कितना जमीन आसमान का फर्क पड़ जाएगा आपकी nps के अंदर। इसी प्रकार से आपका जो पैसा है वो जो स्कीम सी है यानी कॉर्पोरेट वाली, कॉर्पोरेट सेक्टर, उसमें इन्वेस्ट किया जाता है। तो उनमें आप दोस्तों यहाँ पर रिटर्न देख सकते हैं, ये पिछले पाँच साल का इसमें हम देख लेते हैं। तो इसमें आप देखेंगे तो ये तो बेंचमार्क है, बेंचमार्क रिटर्न है इनका। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आठ पॉइंट टू फोर यानी कि एट पॉइंट टू फोर जो रिटर्न है वो दोस्तों दिया है H D F C pension management ने, और आठ परसेंट का रिटर्न आपके दिए आदित्य बिरला सन लाइफ ने, ठीक है। बाकी तो लगभग सात सात परसेंट है। आप देखेंगे तो यहाँ पर S B I fund manager है, उसने भी एक अच्छा काम यहाँ पर किया है, ठीक है, सेवन पॉइंट एट थ्री का। इसी प्रकार से अगर हम जी स्कीम की बात करें तो जी स्कीम के अंदर भी आप देखेंगे तो पिछले पाँच साल का ही रिकॉर्ड हम देखते हैं तो सबसे जो बेहतरीन रिजल्ट दोस्तों हमको दिया है वो दोस्तों यहाँ पर दिया है, यहाँ पर देखेंगे तो एल आई सी ने एट पॉइंट फोर सेवन का, और अगर यहाँ पर देखेंगे एच डी एफ सी का तो एच डी एफ सी का जो है एट पॉइंट थ्री थ्री है। अब यहाँ पर देखिए मैंने देखा है कि जो एच डी एफ सी है वो ओवरऑल तीनों स्कीम में बेहतर प्रदर्शन कर रहा है, ठीक है। यानी कि स्कीम जी के अंदर भी आप एच डी एफ सी का देखेंगे तो एट पॉइंट थ्री थ्री है, यानी कि इनमें से लगभग अच्छा ही है, ठीक है। इसके अलावा आप जो स्कीम सी है उसके अंदर देखेंगे तो भी यहाँ पर एच डी एफ सी का रिटर्न मेरे को बेटर नजर आता है बाकी की तुलना में, ठीक है। अगर आप यहाँ पर जो है एक साल का देखेंगे, तीन साल का देखेंगे, उनमें मेरे को बेटर नजर आता है। इसी प्रकार से स्कीम ई के अंदर भी अगर मैं देखता हूं तो एच डी एफ सी जो है, एच डी एफ सी ने एक अच्छा रिटर्न यहाँ पर जनरेट करके दिया है। हो सकता है कि कहीं कहीं थोड़ा कम ज़्यादा, लेकिन ओवरऑल मेरे को जो है एच डी एफ सी का अच्छा लगता है। हो सकता है कि आपको कोई और अच्छा लगे, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि H D F C fund manager अगर आपको अच्छा लगता है तो आप कैसे चेंज कर सकते हैं। अगर आपको दूसरा अच्छा लगे आप दूसरा भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपने देख लिया कि आपको कौन सा फंड मैनेजर यहाँ पर देखना है। और ये जो रिपोर्ट है ना, इसको दोस्तों आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल से भी। तो ये लेटेस्ट मैंने डाउनलोड करी है इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक की, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप सोच रहे हो सर एक परसेंट का तो फर्क है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये थर्टी थ्री है, यहाँ पर थर्टी फोर है, किसी का यहाँ पर पंद्रह परसेंट है, किसी का सोलह परसेंट है। एक परसेंट का ही तो फर्क है सर, एक परसेंट से क्या ही हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ गूगल पे ले जाकर एक परसेंट से क्या फर्क पड़ जाता है। मैं आपको एस I P calculator पे लेके चलता हूँ और मान के चलता हूँ कि आप ग्रुप डी के एम्प्लॉय हो, मतलब लेवल वन के, और आपका इन्वेस्टमेंट जो मंथली होता है वो छः हज़ार रुपये होता है। तो हम क्या करेंगे, सिर्फ छः हज़ार रुपये डालेंगे, ठीक है। हो सकता है कि आप अच्छी पोस्ट में तो आपका ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होगा, लेकिन मैं मात्र छोटी सी यहाँ पर लेके चल रहा हूँ आपका, ठीक है। और जो एक्सपेक्टेड रिटर्न है, हम मान के चलते हैं कि आपका जो रिटर्न है आ रहा है नौ परसेंट का, ठीक है, कोई फंड मैनेजर आपको नौ परसेंट का दे रहा है और आपकी जो अभी एज है, मान के चलते हैं कि तीस साल की एज में आप जॉब लगे हो और साठ साल तक जॉब करोगे तो तीस साल आप टोटल जॉब करोगे। तो यहाँ पर मैं इस टाइम पीरियड को तीस साल कर देता हूँ। अब आप देखिएगा, देखो छः हज़ार रुपये आपने इन्वेस्ट किया नौ परसेंट के हिसाब से तीस साल के लिए, तो दोस्तों आपको कितना पैसा मिलेगा टोटल रिटायरमेंट पे? एक करोड़ दस लाख रुपए, ठीक है। लेकिन ये जो रिटर्न मिल रहे हैं ना नौ परसेंट, अगर इसको मैं एक ऐसे फंड मैनेजर के पास लगाऊं जो मेरे को थोड़ा सा बढ़िया रिटर्न दे रहा है, मात्र नौ पॉइंट फाइव, यानी कि दोस्तों सिर्फ आधा परसेंट का ही रिटर्न एक्स्ट्रा दिया है मेरे को, ठीक है, मात्र आधा परसेंट का, एक परसेंट का भी नहीं। तो आप यहाँ पर रिटर्न देखिए, एक ग्यारह से एक बाईस हो गया, यानी कि तकरीबन ग्यारह बारह लाख का डिफरेंट आ गया। अगर यहाँ पर एक परसेंट में बढ़ा दूँ, नौ परसेंट से दस परसेंट कर दूँ मात्र, तो आप ये डिफरेंट देख सकते हैं दोस्तों, एक बहुत बड़ा डिफरेंट यहाँ पर बन जाता है। तो इसलिए कहते हैं कि लंबे समय में जो आपका ये एक परसेंट या दो परसेंट जो डिफरेंट है ना, वो दोस्तों बहुत बड़ा हो जाता है। मैंने सिर्फ कैलकुलेशन किया है जब आप लेवल वन में हो, ठीक है, अगर आप बड़े लेवल पर लेवल फाइव लेवल सिक्स की जॉब में हो, बयालीस सौ पे ग्रेड में हो, तो आप सोच सकते हैं कि डिफरेंट कितना बड़ा होगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप जो है pension fund manager कैसे चेंज कर सकते हैं और आपकी जो pension fund scheme है उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको आना पड़ेगा nps के ऐप पे या फिर nps की वेबसाइट के ऊपर। तो हम nps की वेबसाइट से कर लेते हैं। तो आपको दोस्तों nps लिखना पड़ेगा, गूगल पे सर्च करना होगा और पहली जो वेबसाइट है nps वाली ई nps, इसको ओपन करना है, ठीक है। आप ये काम ऐप से भी कर सकते हैं, लेकिन ऐप क्या है उसमें थोड़े लिमिटेड फीचर होते हैं, तो हम यहाँ पर करने वाले हैं। अब यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर आपके पास तीन चार ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको नीचे आना है और नीचे एक ऑप्शन दिया गया है लॉगिन विद प्राण और आई पिन, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपसे आपका प्राण नंबर मांगा जाएगा। इधर देखेंगे तो यूज़र आईडी में एक प्राण नंबर होता है दोस्तों, वो आपको डालना रहेगा और पासवर्ड जो है आपको डालना पड़ेगा। अब देखिए आप सोचेंगे सर मेरे पास तो प्राण नंबर नहीं है। देखिए प्राण नंबर आप कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, आपका जो ईमेल होता है, ईमेल पर हर महीने आपका जो स्टेटमेंट है nps का वो भेजा जाता है, तो आप वहाँ से दोस्तों इसको चेक कर सकते हैं, वहाँ से इजीली आपको मिल जाएगा। बाकी आपका जो एन, जो सैलरी स्लिप है वहाँ भी आपको मिल सकता है, आर ई डबल एस पे मिल सकता है, एच आर एम एस पे भी कई जगह आपका प्राण नंबर आपको मिल जाएगा। पासवर्ड आपको याद नहीं है तो पासवर्ड आप रीसेट कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन दिया गया है, ओ टी पी देकर आप रीसेट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपनी डिटेल यहाँ पर डाल दी है और यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पर आप आएंगे ना तो बहुत सारे आपको ऑप्शन दिए गए हैं। एक ट्रांजैक्शन ऑनलाइन का है, इन्वेस्टमेंट समरी है, डेमोग्राफिक चेंज है, ग्रेवेंसेज है, व्यूज़ है, कंटिन्यू कंटिन्यूएशन एंड विड्रॉल है, पास पासवर्ड मैनेजर है, इन पे आपको अलग अलग ऑप्शन दिए गए हैं। यानी कि यहाँ पे जाकर आप nps के अंदर और इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और कर सकते हैं, और बाकी जो चल रहा है उसको देख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट समरी में आप देख सकते हैं आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो गया है। यहाँ पर अगर आपको कुछ आपकी डिटेल में चेंज करवाना है आप कर सकते हैं। किसी प्रकार की शिकायत है आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। कुछ आपको देखना है यहाँ पर रिपोर्ट्स वगैरह वो रिव्यूज़ में कर सकते हैं। विड्रॉ करना है nps या कंटिन्यूस करना है उसको आप यहाँ से कर सकते हैं। तो हमको दोस्तों इधर आना है ट्रांजैक्ट ऑनलाइन के ऊपर। अब जैसे ही आप ट्रांजैक्ट ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने कई ऑप्शन खुलेंगे। यहाँ पर एक है अकाउंट एक्टिवेशन जो टीयर टू का है, तो इसको आपको नहीं करना। एक यहाँ पर कंट्रीब्यूट है, यानी कि आप जो है और पैसा अगर nps में डालना चाहते हैं आपकी इच्छा आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों दो ऑप्शन दिए गए हैं। एक है चेंज स्कीम प्रीफरेंस, यानी कि आपने जो स्कीम चूज कर रखी है उसको चेंज कर सकते हैं। और एक ऑप्शन है चेंज PFM, यानी कि PFM means pension fund manager, यानी कि आप pension fund manager जैसे अभी आपको दिखाए थे बहुत सारे, एल आई सी थी, एस बी आई था, एच डी एफ सी था, आई सी आई सी आई था। अगर आप उनको चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, और अगर आपको स्कीम चेंज करनी है तो आप स्कीम भी चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपके सामने स्कीम चेंज करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं आता हूँ स्कीम प्रीफ्रेंस में। तो स्कीम प्रीफ्रेंस में आएंगे तो एक बार आपसे वेरीफाई करवाया जाएगा, ठीक है, आपकी डिटेल को। तो यहाँ पर अकाउंट में डालता हूँ टी आर वन, सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर बता रहा है डिटेल। यहाँ पर देखिए मैंने आपको पहले बताया था, यहाँ पर बता रखा है कि अगर आप nps के अंदर स्कीम प्रीफरेंस चेंज करते हैं तो ये टी प्लस तीन दिन, यानी कि जिस दिन चेंज किया वो, और इसके अलावा तीन वर्किंग डेज का टाइम आपको लग जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर आप pension fund manager change कर सकते हैं, करते हैं, उसमें दोस्तों टी प्लस वन डेज आपको चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों कई चीज़ें आपको बता रखी हैं, ठीक है, कि आप जो है क्या क्या कर सकते हैं, तो वो अपने काम की नहीं है। तो बेसिक चीज़ें थी मैंने आपको बता दी है। तो हम क्या करते हैं, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये थोड़ा सा लोड होता है, तो हम वेट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर लोड हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए कुछ डिटेल यहाँ पर शो हो रही है और यहाँ पर ही बता रखा है कि मैंने कौन सी स्कीम इस समय ले रखी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एल सी फिफ्टी जो है, एल सी फिफ्टी जो है स्कीम यहाँ पर इस समय मैं यूज़ ले रहा हूँ। एल सी फिफ्टी में क्या होता है दोस्तों, एल सी फिफ्टी में आपका फिफ्टी परसेंट जो पैसा है वो जाता है शेयर मार्केट में, ठीक है, और बाकी जो पैसा है वो दोस्तों आपका जो गवर्नमेंट स्कीम है और जो कॉर्पोरेट सेक्टर है उसके अंदर इन्वेस्ट किया जाता है। लेकिन ये जो पैसा है, अगर मैं चाहूँ कि इस पैसे को जो है मैं दूसरी स्कीम में चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है, तो उसको मैं चेंज करता हूँ। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि आपने कितनी बार यहाँ पर चेंज किया है, ठीक है। तो अभी मैंने इस वित्त वर्ष जीरो जीरो यानी कि जो ये अभी वित्त वर्ष एक अप्रैल शुरू किया है तो इसमें मैंने चेंज नहीं किया है। तो फिलहाल जो मेरा पैसा है आप देख सकते हैं L I C fund manager है मेरा, और एल आई सी में फिफ्टी परसेंट जो पैसा है ई के अंदर है यानी इक्विटी के अंदर है, ठीक है। और कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर तीस, तीस परसेंट पैसा है और बीस परसेंट जो पैसा है वो दोस्तों स्कीम जी के अंदर है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है वेरीफाई के लिए कि बिल्कुल हाँ ये मेरा ही है डेटा। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन आएगा कि आप कौन सी स्कीम यहाँ पर चूज़ करना चाहते हैं। देखिए तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ गया है कि आप एक्टिव चॉइस रखना चाहते हैं या मॉडरेट ऑटो एल सी फिफ्टी या एल सी ट्वेंटी फाइव या स्टैंडर्ड चॉइस, ठीक है। तो आपके पास ये तीन अलग अलग ऑप्शन है। एक्टिव चॉइस है, इसमें आपके ऑटो चॉइस में दो ऑप्शन है, L C fifty, L C twenty five. देखिए अभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय को एल सी सेवेंटी फाइव का ऑप्शन नहीं दिया गया है, ठीक है। एक आपका स्टैंडर्ड चॉइस है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक्टिव चॉइस जो वाला है उस पर हम करते हैं। तो एक्टिव चॉइस अगर आप चाहते हैं एक्टिव चॉइस कर सकते हैं, इनमें से कोई सी भी स्कीम जो है एल सी ट्वेंटी फाइव करना चाहते हैं एल सी ट्वेंटी फाइव कर सकते हैं, और स्टैंडर्ड करना चाहते हैं तो स्टैंडर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल जो मैं एक्टिव चॉइस पे करता हूँ। अब एक्टिव चॉइस में करने के बाद यहाँ पर क्या है, आपसे पूछेगा कि pension fund manager कौन सा रखना चाहते हो। एल आई सी का ऑप्शन है, एस बी आई है, टाटा है, यू टी आई है, ठीक है, और एच डी एफ सी है। तो यहाँ पर मैं एच डी एफ सी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर पूछ रहा है कि जो आपका एक्टिव चॉइस है उसमें जो आपका पूरा पूरा पैसा है वो गवर्नमेंट स्कीम में चला जाएगा, ठीक है। तो क्या आप ऐसा चाहते हैं? तो अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो सबमिट के ऊपर क्लिक करना है, जिससे क्या हो जाएगा, मेरा जो पूरा पैसा है जो करंटली जो है nps के अंदर इन्वेस्टेड है, सारा का सारा पैसा दोस्तों यहाँ पर जो एल सी फिफ्टी है, एल सी फिफ्टी से हटकर जो है इसमें चला जाएगा आपके जी स्कीम में, यानी कि एक्टिव चॉइस के अंदर, ठीक है। सारा का सारा हंड्रेड परसेंट जो पैसा है वो चला जाएगा एक्टिव चॉइस के अंदर। और अगर आप एक्टिव चॉइस में ऑलरेडी हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन आएगा, आप जो है इसमें मॉडरेट पे क्लिक कर सकते हैं। मॉडरेट पे क्लिक करेंगे एल सी फिफ्टी पे तो पूछा जाएगा pension fund manager कौन सा रखना चाहते हो। तो यहाँ पर देखिए एच डी एफ सी पे क्लिक कर देंगे और आपको सबमिट करना है। और स्टैंडर्ड रखना चाहते हैं तो स्टैंडर्ड रख सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप स्कीम और pension fund manager दोनों यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और एक छोटी सी सेटिंग जो होती है वो दोस्तों आपको लाखों रुपए का बेनिफिट यहाँ पर दे सकती है। आ, लगातार यहाँ पर आपके कमेंट्स प्राप्त हो रहे थे कि सर आप बताइए किस प्रकार से जो है हम यहाँ पर अपनी स्कीम चेंज कर सकते हैं, pension fund manager यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो मैंने आपको ये पूरा प्रोसेस बता दिया है, आप दोस्तों इस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। बाकी किसी प्रकार का आपका कोई भी डाउट है इसके रिगार्डिंग दोस्तों आप कमेंट कीजिए, हम आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। बाकी दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।